So hello guys, welcome back to my channel. इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे कि Three White Shoulder जो कैंडलस्टिक पैटर्न है वो कैसा होता है, कैसे उसके बेसिस पे हम लोग ट्रेड ले सकते हैं और चार्ट पे हम लोग कैसे उसको ढूंढ सकते हैं, कहाँ पे हम लोग स्टॉप लॉस लगा सकते हैं और कहाँ पे टारगेट लगा सकते हैं। तो प्लीज़ अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, सब्सक्राइब कर देना। इसके साथ साथ आप मेरा TELEGRAM CHANNEL जाकर के ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो गाइज़ ये जो कंप्लीट एक सीरीज़ चल रहा है, ठीक है, इसमें मैं मतलब अभी आपको जो बता रहा हूँ इसके अलावा भी मैंने ऑलरेडी बहुत सारा वीडियो बना रखा है, तो आप प्लीज़ एक बार PLAYLIST चेक कर लो, आपको आई बटन पे मिल जाएगा या फिर आप चैनल के PLAYLIST वाले सेक्शन में जा करके देख सकते हो, वहाँ पे आपको COMPLETE SERIES का टोटल डिटेल मिल जाएगा। तो प्लीज़ उसको एक बार चेक कर लेना। तो चलो गाइज़ अभी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस जो ये Three White Shoulder CandleStick pattern है ये क्या होता है? एक्चुअली में ये तीन कैंडल से मिलकर के बना होता है। अभी देखो ये एक आ, मतलब बुलिश रिवर्सल में है। तो बुलिश रिवर्सल का मतलब क्या है कि प्राइस पहले डाउन ट्रेंड में था, आपको ये कैंडलस्टिक लोएस्ट पार्ट पे मिलेगा डाउन ट्रेंड के बाद, और यहाँ से प्राइस जो है वो प्राइस अप ट्रेंड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये जो कैंडलस्टिक है ये तीन कैंडल से मिलकर के बनता है, जो कि तीनों कैंडल होगा वो तीनों बुलिश कैंडल होगा, दोनों तीनों मतलब जो कैंडल होगा वो ग्रीन कैंडल होगा और उसका जो हाई होगा वो ऊपर में होगा। सो गाइस ये जो कैंडलस्टिक पैटर्न है ये मतलब तीन कैंडल से मिलकर के बनता है, ठीक है। और इसमें एक चीज़ आपको ध्यान रखना क्या है कि यहाँ पे जो तीनों कैंडल का मतलब देखो तीनों कैंडल यहाँ पे आपको बन रहा है तो तीनों कैंडल ऊपर के साइड में होना चाहिए। इसका जो हाई है तीनों का हाई ऊपर में होना चाहिए, मतलब देखो इसके इसके हाई के ऊपर इसका हाई है, इसके हाई के ऊपर इसका हाई है, तो इस टाइप का एक कैंडल बनना चाहिए और तीनों ग्रीन कलर का होगा। इसके साथ साथ यहाँ पे जो विक्स होना चाहिए, विक्स या फिर शैडो, वो एकदम छोटा या फिर एकदम ना के बराबर होना चाहिए। थोड़ा मोड़ा छोटा होगा तो कोई बात नहीं, यहाँ पे चलेगा, लेकिन एकदम बड़ा नहीं होना चाहिए, इस टाइप का बड़ा नहीं होना चाहिए, सब छोटा होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे छोटा छोटा इसका विक्स होना चाहिए। तो ये आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पे ध्यान रखना है। और इसके बाद आपको एक और चीज़ का ध्यान रखना है कि जब भी इस टाइप का कैंडल बन रहा है तो इसका जो वॉल्यूम है, वॉल्यूम जो है वो इंक्रीजिंग होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे वॉल्यूम इनका जो है इंक्रीजिंग होना चाहिए। तो जैसे मैं अभी आपको चार्ट के ऊपर दिखाता हूँ कि चार्ट के ऊपर ये कैसा दिखता है, तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा कि देखो यहाँ पे कोई विक्स आपको बहुत छोटा एकदम नॉमिनल विक्स ढूंढना है कि इसका एकदम थोड़ा मोड़ा अगर विक्स है तो फिर ये चलेगा, अगर इसमें विक्स बहुत ज़्यादा बड़ा है तो फिर ये रिजेक्ट हो जाएगा। ये मतलब Three White Shoulder CandleStick pattern नहीं है। तो होप आपको इतना कुछ अभी तक का समझ में आ गया होगा। चलिए अभी हम लोग इसको चार्ट पे चल के समझते हैं कि कैसे इसके बेसिस पे हम लोग ट्रेड ले सकते हैं। सो गाइस अभी चार्ट के ऊपर देखोगे तो प्राइस जो था वो डाउन ट्रेंड के अंदर था, यहाँ पे डाउन ट्रेंड के अंदर प्राइस था। उसके बाद हम लोगों को क्या दिखा, यहाँ पे एक बड़ा सा बुलिश जाइंट बुलिश कैंडल दिखा, इसके हाई के ऊपर इसका हाई है और इसके हाई के ऊपर इसका हाई है, ठीक है। तो ये हम लोगों को कंफर्म हो गया कि यहाँ पे हम लोग को Three White Shoulder CandleStick pattern मिल रहा है। सो देखो इसके बेसिस पे आप डायरेक्टली जा करके ट्रेड नहीं ले सकते हो। क्यों नहीं ले सकते हो, मैं इसका रीज़न आपको बताता हूँ। यहाँ पे ये आपको आइडेंटिफाई करके दे देगा कि हाँ अब यहाँ से ट्रेंड चेंज हो गया, लेकिन अगर आप इसके बेसिस पे ट्रेड डायरेक्टली लेने जाओगे तो प्रॉब्लम कहाँ पे आएगा, स्टॉप लॉस आपका बहुत ज़्यादा बढ़ा जाएगा। देखो तीनों कैंडल का जो सब जो थर्ड कैंडल होगा उसके हाई के ऊपर आपको बाई करना है, यहाँ पे आपको बाई करना है, और जो आपको स्टॉप लॉस यहाँ पे होना चाहिए या तो आप फिफ्टी परसेंट पे रख सकते हो या फिर जो सबसे लोएस्ट कैंडल है इसके नीचे आप यहाँ पे स्टॉप लॉस लगा सकते हो। तो स्टॉप लॉस यहाँ पे बहुत ज़्यादा बढ़ा जाएगा इस केस में, और इसके अगेंस्ट आपको टारगेट बहुत छोटा मिलेगा।
तो इस कैंडलस्टिक को आप बस आइडेंटिफाई करने के लिए यूज़ कर सकते हो मार्केट के अंदर कि हाँ यहाँ से ट्रेंड अब रिवर्सल आने वाला है, यहाँ से ट्रेंड चेंज होने वाला है। मतलब प्राइस पहले गिर रहा था, अब प्राइस यहाँ से ऊपर के साइड जा सकता है। लेकिन इसके बेसिस पे आप डायरेक्टली ट्रेड नहीं ले सकते हो। क्यों नहीं ले सकते हो? क्योंकि स्टॉप लॉस आपका बढ़ाएगा। तो मेरा यहाँ पे काम आपको ये था कि मैं आपको स्टॉप लॉस और इसका सारा कुछ बताऊँ। तो इसका देखो रियलिटी यही है कि इसके बेसिस पे आप ट्रेड नहीं ले सकते क्योंकि आपका स्टॉप लॉस बहुत ज़्यादा बढ़ाएगा। स्टॉप लॉस बढ़ाएगा तो फिर आपको प्रॉब्लम आएगा टारगेट रखने में। मान लो कि यहाँ से स्टॉप लॉस अगर सौ पॉइंट का आता है यहाँ से, तो आपको तीन सौ का या फिर दो सौ का टारगेट इसके अगेंस्ट में चाहिए होगा, जो कि बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता है इंट्राडे के बेसिस पे या फिर पोजिशनल बेसिस पे भी। तो ये है इसके बारे में गाइस। इस वीडियो में इतना ही था guys. Thank you guys, thank you guys for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में।